Hi everyone, theories on evolution. So without wasting time, let's get started. First theory is Big Bang theory. Big Bang theory कहती है कि यूनिवर्स को बने हुए 20 बिलियन साल हो चुके हैं और यूनिवर्स बना था एक बहुत बड़े धमाके वजह से। अर्थ 4.5 बिलियन साल पहले बनी थी और अर्थ जब बनी थी तब उसके ऊपर एटमॉस्फेयर की बात करें तो था ही नहीं, था तो सिर्फ मॉल्टन मास जिसमें से हमेशा चार गैसें निकलती रहती थी। वो चार गैसें थी CH4, H2O, CO2 और NH3। H2O को तो UV rays H2 plus O2 में तोड़ देती थी और वो जो O2 का मॉलिक्यूल बनता था वो CH4, CO2 इन सब के साथ आपस में रिएक्ट कर लेता था और ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल एक ऑक्सीजन दूसरे मॉलिक्यूल के साथ भी रिएक्ट करता था। इसको रिएक्ट करने के बाद वो H2O, CO2 और ओजोन बना लेता था। अब अर्थ पे ओजोन आ चुकी थी तो ऑब्वियसली अर्थ के ऊपर एटमॉस्फेयर होगा। नाउ ये तो था अर्थ कैसे बनी। अब बात करते हैं कि लाइफ कैसे आई। लाइफ के लिए जो थ्योरी थी वो थी बायोजेनेसिस की या फिर स्पॉन्टेनियस जनरेशन की। ये कहती थी कि लाइफ जो आई है वो डेड ऑर्गेनिज्म या फिर रॉटन मटेरियल के ऊपर पैदा होती है। जैसे एक मड है उसके ऊपर मच्छर अपने आप आ जाते हैं, या फिर एक ब्रेड है जो सड़ रही है उसके ऊपर फंगस अपने आप जम जाता है। लेकिन इस थ्योरी को गलत प्रूफ कर दिया था थ्योरी ऑफ बायोजेनेसिस ने। Theory of biogenesis Louis Pasteur ने दी थी। लुइस पास्टर कहते थे ऐसा कुछ नहीं होता, लाइफ जो है वो प्री एग्जिस्टिंग लाइफ की वजह से ही आती है। मतलब इन्होंने बस डिस्प्रूव कर दिया था थ्योरी ऑफ ए बायोजेनेसिस को। इन्होंने दो फ्लास्क लिए और दोनों फ्लास्क के अंदर किल्ड ईस्ट रख दिए, एक को कवर कर दिया तो उन्होंने ऑब्जर्व करा जो खुला हुआ था बस उसी के ऊपर लाइफ आई, लेकिन जो बंद था उस पर लाइफ नहीं आई। इस तरह से इन्होंने थ्योरी ऑफ बायोजेनेसिस को ए बायोजेनेसिस को डिस्प्रूव कर दिया। अगली थ्योरी थी कॉस्मिक थ्योरी। कॉस्मिक थ्योरी को थ्योरी ऑफ पैनस्पर्मिया भी कहते हैं। ये थ्योरी कहती थी जो स्पोर्स है उसकी वजह से लाइफ आती है। स्पोर्स पूरे के पूरे यूनिवर्स में फैल गए थे और अर्थ के ऊपर भी आ गए थे, इसी की वजह से अर्थ पर लाइफ आई थी। ये थ्योरी इतनी एक्सेप्टेबल नहीं हुई तो दूसरी theory I theory of special creation. Theory of special creation बहुत सिंपल सी थ्योरी थी। ये बस ये कहती थी जो ये यूनिवर्स बना है ये किसी सुपर नेचुरल पावर ने बनाया है, जैसे कि भगवान ने। Last theory, theory of chemical evolution. Theory of chemical evolution कहती है कि केमिकली आपस में टूटते जुड़ते गए और उन्होंने लाइफ बना दी। ये दी थी ओपेरिन और हेल्डेन ने। इन्होंने कहा कि इनऑर्गेनिक जो मॉलिक्यूल अर्थ पर पहले थे जैसे कि CH4 था, NH3 था और H2O था, ये सब आपस में टूटते जुड़ते गए और उन्होंने ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल बना दिए जैसे कि शुगर, प्रोटीन्स, न्यूक्लिक एसिड मतलब DNA, RNA, यही सब लाइफ होती हैं। और मतलब पहले तो ए बायोजेनेसिस हुआ इनऑर्गेनिक और उसके बाद बायोजेनेसिस ही चलता रहा। Next one, Urey Miller experiment. Urey Miller experiment ने प्रूफ कर दिया था थ्योरी ऑफ केमिकल इवोल्यूशन को। ये इन्होंने क्या करा, सिमिलर जैसी पहले अर्थ थी वैसी ही कंडीशन एक लेबोरेटरी के अंदर बनाई और उन्होंने उस लेबोरेटरी के अंदर ऐसी कंडीशन बनाई थी जब, तो उन्होंने उसमें हाई टेम्परेचर दिया जो अर्थ पर पहले होया करता था, वॉल्केनिक कंडीशंस दे दी और उसके बाद CH4, NH3, H2O, H2 ये सब डाल दिए और उसके बाद उसमें एक इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज दिया 800 डिग्री सेल्सियस के ऊपर और देखा कि अमाइनो एसिड बन गए थे। और ऐसे ही बहुत लोगों ने एक्सपेरिमेंट करे तो अलग अलग रिजल्ट आए, जैसे शुगर, नाइट्रोजन बेस और पिगमेंट फैट, ये सब बनते रहे, which prove that theory of chemical evolution is correct. At the end, keep supporting, peace.